Good morning friends, I hope you all are doing good and I hope आप मेरी जजमेंट की सीरीज को हर एक लेक्चर को बहुत अच्छे से देख रहे होंगे, because मेरा हर एक लेक्चर एक दूसरे लेक्चर से कनेक्टेड है। सो मेरी एक रिक्वेस्ट है, आप आज के लेक्चर से पहले पहले पांचों के पांचों लेक्चर्स को देख लीजिएगा, सो that आपको आज का लेक्चर और क्लियरली समझ में आ जाए। डन। सो इससे लास्ट लेक्चर जो हमने किया था वो हमने किया था शंकरी देव पर Deo versus unknown case. Done. उसमें हमने करा था कि पार्लियामेंट के पास ये पार है कि वो फंडामेंटल राइट्स को अमेंड कर सकता है। डन। ये हमारी सबसे पहली जजमेंट थी 1952 की, जो हमने लास्ट सेशन में करी थी, शंकर प्रसाद देव केस। डन। वो थी कि फंडामेंटल राइट्स को अमेंड कर सकता है पार्लियामेंट, एंड आर्टिकल 13 क्लॉज 2 में जो लॉ है एंड आर्टिकल 368, ये हमने किया था। आर्टिकल 368 जिसमें प्रोसीजर दिया गया है for the parliament to change the constitution, to amend the constitution. Done. So ये कहा गया था कि आर्टिकल 368 में जो भी अमेंडमेंट होगा वो आर्टिकल 13(2 में लॉ नहीं माना जाएगा। ये दो जजमेंट दी थी शंकरी प्रसाद देव केस में कि फर्स्ट is कि फंडामेंटल राइट्स को अमेंड कर सकता है, and second the amendment made under article 368 will not amount to the law under article 13 clause 2। Okay, so let's start the today's lecture. Golaknath case बहुत इंपॉर्टेंट केस है। यहीं से एक दोबारा से जो मैंने लास्ट क्लास में बताया था आपको, लेजिस्लेशन और जुडिशरी की कॉन्फ्लिक्ट होनी स्टार्ट हो गई थी। डन। एंड धीरे धीरे वो इंदिरा गांधी टाइम पर और पीक पर आ गई एंड फाइनली वो मिनर्वा केस तक पहुंच गई। वो हम इसके बाद सीक्वेंस में करेंगे। सो जय हिंद to all, let's start the session. ये केस है Golaknath versus state of Punjab 1967 का केस है। गोलकनाथ मैंने आपको लास्ट लेक्चर में भी बताया था, जैसे हमारे at present Ponty Chadha brothers थे, ऑन the same lines ये दो ब्रदर्स थे। डन। गोलकनाथ ब्रदर्स थे जिनके पास बहुत प्रॉपर्टी थी उस टाइम पे, इंडिपेंडेंस के टाइम पे अराउंड 500 एकड़। एंड जैसे कि हमने शंकरी प्रसाद केस में कहा था कि उस टाइम पे सरकार जमींदारी एबॉलिशन एक्ट लाना स्टार्ट कर दिया था कि सो that एक पर्टिकुलर लोगों के पास, टाइप के लोगों के पास ही सारा का सारा लैंड ना रहे, उसका इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो, सो that जो सरकार का एक फंडा है कि सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट वो फुलफिल हो सके।
इसलिए सरकार ने क्या करा, धीरे-धीरे कुछ लैंड रिफॉर्म्स लाने स्टार्ट किए एंड उसमें उन्होंने आर्टिकल 46 को भी यूज किया डीपीएसपी का, socio economic development of the weaker sections and different communities which are not so advanced. So उस टाइम पर धीरे-धीरे ये कॉन्फ्लिक्ट आनी स्टार्ट हुई कि फंडामेंटल राइट्स को छीना जा सकता है कि नहीं, बिकॉज जिसकी भी प्रॉपर्टी छीनी जा रही थी वो सबसे पहले क्या कर रहा था, article 19 clause 1 clause F and 1 clause G right to property वाला आर्टिकल यूज कर रहा था एंड कह रहा था कि मेरा फंडामेंटल राइट वायलेट हो रहा है, इसलिए मैं directly under article 32 that is known as soul of the constitution directly Supreme Court को रीच आउट कर रहा था। डन। एंड हमने शंकरी प्रसाद केस में एक चीज पढ़ी थी कि फर्स्ट जो शंकरी प्रसाद जी का केस हुआ था उसके बाद सरकार ने क्या किया था, फर्स्ट अमेंडमेंट किया था, किया था हमने क्लास में 1951 एंड उसके बाद उन्होंने एक नाइन्थ शेड्यूल को ऐड करा एंड 31 ए और बी इनको नाइन्थ शेड्यूल के अंदर डाल दिया गया और कहा कि जौन से भी लैंड से रिलेटेड मैटर्स हैं उनको नाइन्थ शेड्यूल में डाल दिया जाए और जुडिशियल रिव्यू से बाहर कर दिया जाए, मतलब उसके ऊपर कोई भी जुडिशरी रिव्यू नहीं कर सकती है। ये जजमेंट दी आई गई शंकरी प्रसाद केस में। अब ये अराउंड 1951 के अराउंड ये जजमेंट आई। अब इसके कुछ सालों के बाद 1964 में क्या हुआ, सरकार एक अमेंडमेंट लेके आई, सेवनटीन्थ अमेंडमेंट 1964। अब इस अमेंडमेंट में क्या करा कि 44 और 44 more laws were put into ninth schedule की कहा गया कि ये 44 लॉज जो हैं इनके ऊपर भी जुडिशियल रिव्यू नहीं हो सकता है। उसमें से एक जो लॉ था वो था पंजाब टेनेंसी एक्ट, डन, जिसको गोलकनाथ जी ने चैलेंज करा। इवन गोलकनाथ जी के जो आगे ग्रैंड डॉटर्स वगैरह थे उन्होंने इसको चैलेंज करा और कहा कि सरकार हमसे फंडामेंटल राइट नहीं छीन सकती है। बट सरकार ने इसका जो आर्ग्यूमेंट्स दिए वो कहा कि सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए सरकार लैंड को इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर सकती है। डन। सो ये था हमारा एक पूरा जिस्ट इस चीज का। अब इंट्रोडक्शन देता हूं मैं आपको इस लेक्चर का कि ये इंट्रोडक्शन कहां से स्टार्ट हुई है। पहले तो है कि गोलकनाथ जी कौन थे, मैंने आपको बताया, दो ब्रदर्स थे ये। एक तो ब्रदर था विलियम, ये आपको जरूरत नहीं है बट जस्ट बता रहा हूं, and second is the Henry, ये दोनों ब्रदर्स थे।
ठीक है, it is an important judgment of the Supreme Court which dealt with the amending power of the Parliament with respect to the fundamental rights conferred under the Constitution. Fundamental rights हमने किया था पार्ट 3 के अंदर दिए गए हैं एंड डीपीएसपी हमने किया था पार्ट 4 के अंदर। अब पहला सवाल ये उठा गया कि भाई आर्टिकल 368 में क्या सरकार के पास, पार्लियामेंट के पास पावर है कि वो फंडामेंटल राइट को अमेंड कर दे? पहला सवाल तो ये उठा। इससे पहले दो जजमेंट आ चुकी थी, एक हमने करी है शंकर प्रसाद, इसके बाद एक और आई थी, वो कुछ ज्यादा खास नहीं थी इसलिए मैंने आपको कराई नहीं, Sajjan Singh versus state of Rajasthan. इन दोनों जजमेंट में ये कहा गया कि भाई पार्लियामेंट फंडामेंटल राइट को अमेंड कर सकती है। एंड उसके बाद ये गोलकनाथ जी का केस आया, इसलिए यहाँ पर भी गोलकनाथ जी की फैमिली ने, इनकी ग्रैंड डॉटर्स ने कहा कि हमारा सबसे पहले आर्टिकल 19 क्लॉज 1 सब क्लॉज एफ और जी ये दोनों वायलेट हो रहे हैं। प्लस उन्होंने कहा कि सरकार ने 31 ए और 31 बी को एक अमेंडमेंट लाके सेवनटीन्थ अमेंडमेंट 1964 लाकर उसको नाइन्थ शेड्यूल के अंदर ला दिया है। नाइन्थ शेड्यूल का मतलब क्या है कि वो जुडिशियल रिव्यू के परव्यू से बाहर हो गया। डन। अब इसमें गोलकनाथ पिटिशनर थे and state of Punjab was the respondent. अब यहाँ पर आपको एक मैं बताता हूँ, यहाँ पर गोलकनाथ जी की जो फैमिली थी उन्होंने जो एडवोकेट किया था वो बहुत फेमस नानी पालकीवाला, इनको उन्होंने एडवोकेट रखा। नानकी पालकीवाला का बहुत ज्यादा नाम है, जिन्होंने सबसे पहले बेसिक स्ट्रक्चर को एक तरीके से स्टार्ट करवाया है in the Indian judicial system. Done. ये बहुत फेमस एडवोकेट थे उस टाइम के and I think two, uh, 2002 में इनकी डेथ हुई है। डन। सो अभी बैकग्राउंड क्या था इसका कि मैंने आपको जैसे बताया कि सेवनटीन अमेंडमेंट 1964 में सरकार ने क्या करा, चौवालीस, फोर्टी फोर और लॉज लेके आए एंड उसको उन्होंने नाइन शेड्यूल में डाल दिया। उसमें से एक था Punjab security of tenure land tenures act 1953, जिसको गोलकनाथ जी की फैमिली ने चैलेंज किया और कहा कि हमारा आर्टिकल 19 वायलेट हो रहा है, राइट टू प्रॉपर्टी। एंड उसके बाद वो सीधा आर्टिकल 32 का यूज करते हुए, आर्टिकल 32 में मैं रिवाइज करवा देता हूँ, सोल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, जब आपका फंडामेंटल राइट वायलेट हो रहा हो उस टाइम पर पाँच तरह की रिट थी हमारे पास, habeas corpus, mandamus, quo warranto, certiorari, done, ये हमने करी थी। Okay, and last is prohibition. ये पाँच तरह के रिट्स जनरेट कर सकता है सुप्रीम कोर्ट, आर्टिकल 32। तो ये कहा गया, चैलेंज करा गया कि भाई इसको नाइन शेड्यूल के अंदर कैसे डाल दिया गया बाई 17 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1964। ऑल्दो सरकार इसका आर्गुमेंट देती रही कि हम सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए ये डाल सकते हैं। अब गोलकनाथ जी के पास छोटी मोटी प्रॉपर्टी तो थी नहीं, इनके पास थी 500 एकड़।
डन। अब ये 500 एकड़ में सरकार ने कहा कि 30 एकड़ तो आप पोजेस कर सकते हैं, rest will be treated as the surplus and जिसको टेनेंट्स के बीच में बांटा जाएगा। Done. To have the social economic development. इसलिए गोलकनाथ जी की फैमिली ने सीधा आर्टिकल 32 का यूज किया एंड सुप्रीम कोर्ट में डायरेक्ट फंडामेंटल राइट वायलेशन के लिए केस डाल दिया गया। Plus on the same lines मैंने आपको कराया था आर्टिकल 226 में भी हाई कोर्ट के पास पावर है जब आपका फंडामेंटल राइट वायलेट हो रहा हो। आर्टिकल 32 में डायरेक्टली जा सकते हैं, soul of the constitution, and 226 is high court. तो ये नानी पालकीवाला जी ने केस उठाया एंड उन्होंने इस केस को आगे लेके गए। एंड आपको बता देता हूं इस केस में 11 जजेस थे जिसका डिसीजन 6-5 की रेशियो से आया। इसके बाद जो सबसे बड़ा केस आया था वो केबीसी केस था, वो 13 जजेस का था, वो 7-6 से था। मैंने आपको बताया था कि जो भी कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर से रिलेटेड होगा कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बैठेगा, वो और टर्म्स में बैठता है जिसमें मिनिमम नंबर ऑफ जजेस बैठेंगे 5। अब 5, 7, 9, 11, 13 कैसे भी आगे जा सकता है ये। डन। अब नानकी पालकीवाला जी ने दो इश्यूज इसमें उठाए एंड आपको बताता हूं पालकीवाला की सेम लाइन पर अभी हमारे पास साल्वे जी हैं, हरीश साल्वे जी, जो एक रुपए में हमारे जो नेवल ऑफिसर हैं जाधव, जो अभी पाकिस्तान में है, उसका केस लड़ रहे हैं in the international court of justice. Done. And Harish Salve अभी भी एक बहुत से आर्टिकल्स लिखते हैं ट्विटर पे और न्यूज़पेपर में रिगार्डिंग द नानकी पालकीवाला के बारे में। अब लीगल इशू दो उठे गए कि क्या पार्लियामेंट के पास पावर है कि वो फंडामेंटल राइट को अमेंड करे या ना करे। इससे पहले वाले जो केस था हमारा शंकरी प्रसाद, उसमें तो उन्होंने कहा कि यस इनके पास पावर है कि ये फंडामेंटल राइट्स को अमेंड कर सकते हैं। डन। अब इस वाले इशू में दोबारा से ये उठा एंड दोबारा ये कहा गया कि भाई अगर आर्टिकल दो थ्री सिक्सटी एट में अमेंडमेंट है, क्या हम इसे आर्टिकल 13 क्लॉज 2 ए में लॉ मानेंगे कि नहीं मानेंगे। डन। शंकरी प्रसाद केस में यह कहा गया था कि इसको लॉ माना जाएगा एंड मैंने आपको आर्टिकल 13 बहुत बार रिवाइज करवा दिया है कि कोई भी प्री कॉन्स्टिट्यूशनल और प्रो पोस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ अगर वो फंडामेंटल राइट को वायलेट कर रहा है अंडर आर्टिकल 13 तो वो नल और वॉइड डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो ये दो सवाल लीगल इश्यूज उठकर आए इस केस में। डन। अब आर्ग्यूमेंट्स क्या दिए पालकीवाला जी ने, कहा कि भाई फंडामेंटल राइट्स जो हैं वो एसेंशियल और इंटीग्रल पार्ट हैं कॉन्स्टिट्यूशन के, आप इनको टेक अवे नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट उन्होंने कहा कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो ड्राफ्ट और बनाया गया है बाय द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली।
Done, and which is of the permanent nature. तो अगर इसमें कुछ भी चेंज करने हैं आपको, वो आप change in accordance with the basic structure के अराउंड ही लेके आ सकते हैं, या उसके लिए आपको कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को बिठाना पड़ेगा दोबारा से। सो, एक तरीके से बेसिक स्ट्रक्चर की एक नींव रखनी स्टार्ट हो गई थी गोलकनाथ केस में, जिसको फाइनली शेप दे दी गई इन द केबीसी केस 1973, सचिन का बर्थडे 24 अप्रैल को। Done, Kesavananda Bharati case. And इन्होंने थर्ड पॉइंट ये रखा कि आर्टिकल 368 में जो है वो प्रोसीजर बताया गया है कि संविधान को कैसे चेंज कर रहे हैं, ना कि आपको पावर दी गई है संविधान को चेंज करने के लिए। तो ये तीन पॉइंट्स रखे गए in the form of arguments. And कहा कि जो आर्टिकल 13(2A में जो लॉ है, it includes both statutory and constitutional, so any law which violate the fundamental right is unconstitutional. ये मैंने आपको बहुत बार रिवाइज करवा दिया है। आर्टिकल 13 यहां पर स्टैट्यूटरी भी हम कर चुके हैं, the body which are made by an act of an parliament. इसका सबसे अच्छा example coffee board of India, tea board of India, ये सब इसके स्टैट्यूटरी बॉडी के एग्जांपल हैं। एंड कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज कौन सी हैं, जिसका मेजर, जिसका प्रोविजन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर दिया हुआ है। डन, उसके एग्जांपल आपके पास सीएजी, UPSC जिसकी आप तैयारी कर रहे हैं, they all are the constitutional bodies. Done. अब ये सरकार की तरफ से वहां से क्या केस आया गया स्टेट ऑफ पंजाब से, उन्होंने कहा कि भाई संविधान को जो चेंज करना है वो एक हमारी सोवरन पावर है, वो लेजिस्लेटिव पावर से डिफरेंट नहीं है। डन, उन्होंने कहा इसमें कोई डिफरेंस नहीं है, so it is a sovereign power of our to amend the constitution. And third कहा कि भाई सारे के सारे फंडामेंटल राइट्स इक्वल स्टेटस के हैं, there is no special provision with the fundamental rights. Fundamental right कुछ अलग से निकल कर नहीं है, सारे के सारे राइट्स इक्वल हैं। ये दो पॉइंट रखे गए पंजाब की तरफ से। अब आया जजमेंट डे कि भाई इस पे जजमेंट क्या देनी है। सुप्रीम कोर्ट ने सबसे पहले तो यहां पर इस चीज को ओवररूल कर दिया जो शंकर प्रसाद केस में आया था कि भाई पार्लियामेंट के पास पावर है कि वो फंडामेंटल राइट को अमेंड कर सकता है। गोलकनाथ केस में उसको ओवररूल कर दिया एंड उस पावर को जो कहते हैं prospective overruling of the law. Done, इसको कहते हैं ओवररूलिंग ऑफ द लॉ। क्या होता है मैं आपको अभी डिस्कस करता हूं। तो इसमें इन्होंने अपनी पुरानी जजमेंट को टोटली ओवररूल कर दिया और कहा कि फंडामेंटल राइट्स जो हैं they cannot be subject to the process of amendment provided in article 368। उसको बिल्कुल ओवररूल कर दिया और कहा कि फंडामेंटल राइट्स को चेंज तो करेंगे, कर सकते हैं, ठीक है, बट उसमें उन्होंने जैसे पालकीवाला जी ने कहा था कि बेसिक स्ट्रक्चर को लाया जाए, एंड इनडायरेक्टली उन्होंने एक जजमेंट उसमें दे दी कि फंडामेंटल राइट्स को पार्लियामेंट जो है वो अमेंड नहीं कर सकता है। एंड उन्होंने कहा कि आर्टिकल 368 में जो अमेंडमेंट हुआ है will amount to the law under article 13 clause 2। So अगर वो अमेंडमेंट फंडामेंटल राइट्स के वायलेशन में जा रहा है तो उसे नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर दिया जाएगा। If any of the rights is to be amended, a new, या तो कहते हैं कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ले आओ कि वो दोबारा से इसमें कुछ चेंज लाए, अदरवाइज उन्होंने कहा to save the constitution from autocratic action of the parliament, Supreme Court said कि पार्लियामेंट फंडामेंटल राइट्स को वायलेट नहीं कर सकती है। ये कहा गया इस जजमेंट में। एंड उन्होंने इसमें prospective overruling of the law use करा कि पिछली जजमेंट को ओवररूल कर दिया और ये कहा कि ये आज के बाद से 1967 के बाद से एप्लीकेबल होगी, ये रेट्रोस्पेक्टिवली एप्लीकेबल नहीं होगी। That means effects of the law to be laid will be applicable on the future dates only, that is past decisions will not be affected by the decision. अगर आज 16 जुलाई है तो 15 जुलाई वाले केस पे ये एप्लीकेबल नहीं होगा। फ्रॉम 16 जुलाई पार्लियामेंट के पास पावर नहीं है कि वो फंडामेंटल राइट्स को अमेंड कर दे, एंड 368 में जो लॉ होगा वो आर्टिकल 13(2 में माना जाएगा। देन ये थी जजमेंट इस पूरी की पूरी गोलकनाथ केस की। अब मैं आपको एक पूरा का पूरा चार्ट बना के रिवाइज करवा रहा हूं सो डैट आपको लास्ट क्लास और ये वाली क्लास पूरी की पूरी दोबारा से रिवीजन हो जाए। अब हमारे पास फर्स्ट तो आ रहा है शंकर प्रसाद केस। इसमें पार्लियामेंट ने ये कहा कि फंडामेंटल राइट्स को आप अमेंड कर सकते हैं एंड आर्टिकल 13 में लॉ नहीं माना जाएगा। डन। अब इसको वो इसके लिए दो स्टेट, दो की जजमेंट है, शंकर प्रसाद वर्सेस सज्जन। सज्जन सिंह इतना इंपॉर्टेंट केस नहीं था इसलिए मैंने वो डिस्कस नहीं करा, पर दोनों की दोनों जजमेंट सेम आई है कि पार्लियामेंट के पास पावर है फंडामेंटल राइट्स को अमेंड करने की। अब इसको ओवररूल कर दिया गया जो मैंने आपको आज पढ़ाया in the Golaknath case, and overrule करके कहा कि फंडामेंटल राइट्स को आप अमेंड नहीं कर सकते हैं और आर्टिकल 368 में जो अमेंडमेंट होगा उसे आर्टिकल 13 क्लॉज 2 सब क्लॉज ए में लॉ माना जाएगा। ये था अब तक का प्रोसीजर 67 का। बट अब सरकार यहाँ तो रुकनी नहीं थी। अब इस पे क्या हुआ, इसके बाद इंदिरा गांधी जी का टाइम स्टार्ट हुआ। उन्होंने इसके बाद क्या करा कि एक प्राइवेट मेंबर बिल इंट्रोड्यूस किया इसको ओवररूल करने के लिए। प्राइवेट मेंबर बिल वो होता है जो apart from the sitting MP, minister के अलावा जो भी एमपी जो मिनिस्टर के अलावा हैं वो एमपीज इसको इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, इवन वो बेशक ऑपोजिशन से हो किसी से भी हो, अदर देन द मिनिस्टर्स।
डन। सो जो सरकार के मिनिस्टर्स करते हैं उनको हम कहते हैं गवर्नमेंट बिल्स, जो प्राइवेट में करते हैं उनको कहते हैं private member bills. Government bill Monday to Saturday कभी भी इंट्रोड्यूस हो सकते हैं। प्राइवेट बिल की अभी तक जो थी प्रोसीजर वो थी फ्राइडे, बट इस बार जो अभी लेटेस्ट यूनिफॉर्म सिविल कोड और पॉपुलेशन कंट्रोल के लिए प्राइवेट मेंबर बिल इंट्रोड्यूस होने जा रहा है, उसके लिए लॉटरी सिस्टम से जो डेट आई है वो ट्वेंटी फोर्थ की आई है, जिस दिन है सैटरडे। नाइनटीन्थ को मानसून सेशन अभी स्टार्ट हो रहा है। डन। तो उसमें ट्वेंटी फोर्थ को लॉटरी सिस्टम से इस प्राइवेट मेंबर बिल को ये प्लेस दी गई है कि उस दिन यूसीसी और पॉपुलेशन कंट्रोल पे बिल इंट्रोड्यूस होगा। डन। आपको मैं ये बता देता हूं, ये तीन सेशन होते हैं, उसके लिए आपको कोड वर्ड याद रखना है, BMW, budget session, monsoon session and the winter session. Winter सबसे छोटा होगा, मानसून सबसे बड़ा होगा इसमें। डन, बजट सॉरी, ओके। तो ये था हमारा अब तक की ये। तो अब इसने यहाँ पे सरकार ने क्या करा कि प्राइवेट मेंबर बिल लेके आए, बट प्राइवेट मेंबर बिल के पास होने के चांसेस बहुत कम होते हैं बिकॉज वो अदर देन द गवर्नमेंट के मिनिस्टर से इंट्रोड्यूस हुआ है। अब जब प्राइवेट मेंबर बिल नहीं हुआ तो इंदिरा गांधी जी ने क्या करा, फाइनली ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट 1971 में एक अमेंडमेंट किया और कहा कि राष्ट्रपति बाउंड है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल को साइन करने के लिए। पहला तो उन्होंने ये कह दिया, एंड उन्होंने फिर चेंज कर दिया कि पार्लियामेंट के पास पावर है कि भाई वो फंडामेंटल राइट को अमेंड कर सकते हैं। अब जब इतनी टसल स्टार्ट हो ही गई थी तो फाइनली 1973 में हमारा केबीसी केस आया, जिसे सेवन सिक्स रेशियो रहा। अभी तक का सबसे ज्यादा जजेस का वो केस है, जिसमें दोबारा कहा गया कि ठीक है आपकी बात को हम रख लेते हैं कि भाई आप कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड कर दो, ठीक है, बट ये कहा गया कि इसमें जो बेसिक स्ट्रक्चर है उसको हिलाया नहीं जाएगा। बेसिक स्ट्रक्चर क्या होता है वो हम करेंगे। अब जब 1973 में ये आया तो इंदिरा गांधी जी यहां पर भी नहीं माने। इंदिरा गांधी जी ने क्या करा, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट लाकर 1976, जिसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया कहते हैं, उसमें इस जुडिशियल रिव्यू की पार, जो कि बेसिक स्ट्रक्चर की पार है, इसको स्क्रैच कर लिया कि अब इसके ऊपर कोई जुडिशियल रिव्यू भी नहीं होगा। डन। अब इसके ऊपर दोबारा से करने के लिए 1980 में फाइनली दोबारा से एक केस आया हमारे पास, मिनर्वा मिल्स केस, जिसमें कहा गया दोबारा से कि आप बेसिक स्ट्रक्चर को नहीं छेड़ेंगे एंड फंडामेंटल राइट्स को अमेंड तो कर सकते हैं बट आप बेसिक स्ट्रक्चर को ना छेड़ा जाए। एंड 1980 में उन्होंने कहा कि इसमें जो भी अभी तक की जजमेंट दी है, जैसे 76 में उन्होंने कह दिया कि ठीक है जुडिशियल रिव्यू को स्क्रैप कर देते हैं, इसके बाद उन्होंने कहा कि ऐसा भी कुछ नहीं होगा, फंडामेंटल राइट को वाइल आप अमेंड कीजिए बट बेसिक स्ट्रक्चर को छेड़े भी ना। Done. Parliament is not supreme, in short एक वर्ड कहा गया था इसमें कि parliament is not supreme एट प्रेजेंट, बिकॉज वो टसल बहुत ज्यादा आगे बढ़ चुकी थी। सो, इसके बाद से अभी तक क्या कहा गया है कि भाई 24 अप्रैल 1973 के बाद से जो भी केसेस हैं they are amount to the judicial review, उनके ऊपर जुडिशियल रिव्यू होगा। मैंने आपको लास्ट क्लास में कहा था कि अभी तक एक खाली स्पीकर की पावर है जो कि डिसाइड करती है कि whether a bill is money bill और नॉट अंडर आर्टिकल 1110, वो भी आधार वाले बिल में एक चैलेंज हो गई थी एंड ये कहा गया था कि उसमें भी कि वो फाइनल पावर नहीं है एंड अगर वो ब्रीच ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसीजर कर रही है तो उस पे भी जुडिशियल रिव्यू हो सकता है, बेशक वो लिमिटेड हो बट उस पे वो हो सकता है। So this was the sequence of the judgments till 1980. Although हम अभी 67 के बाद सबसे ज्यादा इसके बाद 1971 का अमेंडमेंट करेंगे एंड उसके बाद 73 में हमारी सबसे इंपॉर्टेंट केबीसी जजमेंट आने वाली है, केशवानंदा भारती केस, जो कि मैं ऑलरेडी आपको समझा तो चुका ही बातों बातों में, बट वो क्लियर कट हम करेंगे कि कौन केशवानंदा था, क्या केस था, क्या नहीं। आई होप आपको सब क्लियर होगा। पिछली सारी सीक्वेंस मेरी कनेक्टेड है, सो प्लीज एक एक लेक्चर आराम से देखिएगा। इसलिए मैं हर रोज खाली एक ही वीडियो डाल रहा हूं सो डैट आपको इंटरकनेक्ट करने में ईजी हो जाए। जय हिंद टू ऑल, टेक केयर।